झारखंड एवं ओरिजिनल कुड़मी पंच की ओर से कुड़मी को आदिवासी का दर्जा देने संबंधी याचिका पर झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई शुरू हो गई है। याचिका पर सुनवाई करते हुए झारखंड हाईकोर्ट ने सरकार का पक्ष मांगा है। याचिकाकर्ता डॉक्टर विद्याभूषण महतो ने बताया कि कुड़मी को आदिवासी का दर्जा देने संबंधी मांग वे केंद्र और राज्य सरकार से पिछले 50 सालों से करते आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि 1913 की जनगणना में कुड़मी को जनजातीय समुदाय के रूप में नॉमिनेट किया गया। 1921 में मान्यता मिली। 1931 की जनगणना में कुड़मी को आदिम जनजाति के रूप में दर्ज किया गया, मगर 1950 की जनगणना में सामाजिक और राजनीतिक साजिश के तहत कुड़मी जाति का गलत व्याख्या देकर जनजातीय श्रेणी से बाहर कर दिया गया, जिससे समाज का विकास थम गया है। डॉक्टर विद्याभूषण ने बताया कि सरकार के पास ऐसे कोई अभिलेख नहीं जिससे सरकार यह साबित कर सके कि कुड़मी आदिम जनजाति समुदाय से नहीं आते। उन्होंने बताया कि जब कहीं से इंसाफ नहीं मिला तब उन्होंने न्यायालय का दरवाजा खटखटाया है। उन्होंने भरोसा जताया कि न्यायालय से उन्हें इंसाफ मिलेगा।
पचास साल से लगे हुए थे, सरकार को हमेशा पिटीशन देते रहे थे कि हम हम ट्राइब हैं, हमारा कोई जब ट्राइब से हटा दिया गया तो कोई डॉक्यूमेंट प्रूफ नहीं, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं है कि हमको क्यों हटाया गया, इसलिए हमको रेस्टोर किया जाए। ये हम पचास साल से लिखते आ रहे हैं, दस्तावेज देते आ रहे हैं, पिटीशन देते आ रहे हैं होम मिनिस्ट्री को। उस समय ट्राइबल मिनिस्ट्री नहीं था सेंट्रल गवर्नमेंट में, लेकिन कभी कुछ नहीं हुआ। तब हम हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए और बीस से इक्कीस का सत्रह जून को फाइल किए। अब सेकंड मई को उसका सुनवाई, पहले सुनवाई हाँ नहीं, मई को, सेकंड मई को पहला ये सुनवाई हुआ।
फैसला आने के बाद क्या फायदा होगा?
हाँ हाँ अभी सुनवाई हो रहा है, अभी कुछ फैसला नहीं हुआ है। सरकार को नोटिस दिया गया है कि आप अपना पक्ष रखिए, इसमें क्या कहना।
क्या मांग थी आप लोग की?
हम लोग मान किया कि हमारा जो ट्राइबल स्टेटस था 1913 में हमको नोटिफाई किया गया ट्राइब बोल के, 1931 में नोटिफाई किया, 1931 का जनगणना में हमको प्रिमिटिव ट्राइब रखा गया, उस स्टेटस को हमको दिया जाए।
NEWSWING के लिए गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।